Hello everyone, welcome to this amazing platform of our channel Panacea for Competitive Examinations and I am PIYUSH. तो इस पर्टिकुलर सेशन में हम कवर करने वाले हैं अपने dfccil exam के लिए जो आपका customer relations का पर्टिकुलर टॉपिक है। इसमें से आपके 12 क्वेश्चंस पूछे जाने हैं और आज आपकी इसकी क्लास नंबर टेंथ है। इससे पहले अगर आपने नाइन क्लासेस नहीं की हैं तो जाकर के वो करके आओ। और यहाँ पे हम जो अपने एक्रोनिम्स वगैरह कवर कर रहे हैं उसके ही कंटिन्यूएशन में आपकी टेंथ क्लास है ये। तो इसको शुरू करते हैं। और बाकी इसके अलावा आपकी जो भी है history of Indian railways and dfccil ये सब आपका कंप्लीट हो चुका है। कुछ क्लासेस और उसमें कराऊंगा मैं एड ऑन। जनरल साइंस आपका चल ही रहा है इलेवन ए एम को। इसके अलावा आपका फाइव पी एम को कस्टमर रिलेशन की क्लास होती है और आपका सेवन पी एम को होता है जीके की क्लास, ठीक है। तो शुरू करते हैं आज का सेशन और आपके जो भी बचे हुए एक्रोनिम्स वगैरह हैं वो मैं आपको यहाँ पे कराता हूँ। अच्छा, आज की क्लास का ये पहला है, आपके नोट्स में जो भी नंबर डला हो उसके आगे ही इसको कंटिन्यू करना, ठीक है। तो देखो अब अगला हो जाता है आपका जो एक्रोनिम इंपॉर्टेंट है केपीआई, क्लियर है। तो इस केपीआई का मतलब क्या होता है कि परफॉर्मेंस इंडिकेटर, ठीक है। क्या होता है ये आपका की परफॉर्मेंस इंडिकेटर, की परफॉर्मेंस इंडिकेटर। अब बेसिकली इसका क्या यूज है आपका ये जो पर्टिकुलर की परफॉर्मेंस इंडिकेटर होता है, देखो जितनी भी कंपनीज होती है ना उनमें अलग-अलग टाइप के इंडिकेटर वो लोग यूज करते हैं। जैसे लेटेस्ट से आपकी एक कंपनी है उसे काफी टाइम हो गया, ठीक है, और एक कंपनी है वो अभी-अभी बनी हुई है। तो यहाँ पर जो नई कंपनी बनी है उसके लिए यहाँ पे क्या काम होगा, उसका मेन जो गोल होगा वो क्या होगा कि हमें न्यू कस्टमर को यहाँ पे क्या करना है, एक्वायर करना है। और जो पुरानी कंपनी है उसका गोल क्या होगा, हमें जो पुराने कस्टमर हैं उनको यहाँ पे क्या करना है, रिटेन करना है, यानी कि बनाए रखना है जो हमने कस्टमर वगैरह बना रखे हैं। एक एग्जाम्पल दे रहा हूँ। तो यहाँ पर ये जो भी अपना, अ, जो स्ट्रेटजी बनाएंगे ना, ये न्यू कंपनी जो होगी वो अपने यहाँ पर कुछ इस टाइप के गोल बनाएगा कि हमारे धीरे-धीरे क्या हो वही कस्टमर बढ़े, और ये रिटेन, रिटेन अपना करने के लिए जो भी इसके पॉइंट्स होंगे, गोल होंगे, वो अपने इनको रिटेन करने के लिए ऐसे गोल बना रहा होगा। तो जो भी गोल्स बनाए जाते हैं उनको ना कुछ पॉइंट्स वगैरह ये लोग उसमें आपके देखते हैं, उसको बोला जाता है की परफॉर्मेंस इंडिकेटर। और ये अलग-अलग हो सकते हैं। देखो आपका एक कंपनी का जो गोल है उसमें भी ये केपीआई का यूज करते हैं, और जो एम्प्लॉइज होते हैं ना किसी कंपनी के उनको भी यहाँ पर केपीआई दिए जाते हैं। जैसे लेटेस्ट से यहाँ पे आपने देखा होगा किसी भी कंपनी में क्या दिया जाता है, अप्रेजल वगैरह दिया जाता है। तो ये जो अप्रेजल दिया जाता है ये भी किसके बेसिस पे दिया जाता है, जो केपीआई होता है हर एक एम्प्लॉय का, यानी कि उसने कैसे क्या परफॉर्मेंस की उसके लेवल पे उसका जो केपीआई है वो देख करके उसे अप्रेजल वगैरह दे दिया जाता है, ठीक है। तो इसका बस आप फुल फॉर्म ध्यान में रखिए, इसका कभी आपसे यूज तो नहीं पूछा जाएगा, बाकी यूज भी अब आपको क्लियर हो ही गया होगा, तो ये चीज भी ध्यान में रख लो। बाकी ज्यादा कुछ खास इससे नहीं आएगा, फुल फॉर्म इसका ध्यान में रखिए। नेक्स्ट वाला जो आपका यहाँ पे फुल फॉर्म हो जाता है ये होगा पीआर, ठीक है ना। आपने देखा होगा हर किसी की क्या बोलते हैं, पीआर टीम है, ठीक है ना। हर कंपनी की अलग-अलग पीआर टीम होती है। तो बेसिकली पीआर का मतलब क्या होता है, पब्लिक रिलेशंस होता है इसका मतलब, ठीक है। क्या होता है, पब्लिक रिलेशंस। अब ये जो पब्लिक रिलेशंस होती है या फिर जो पीआर टीम होती है ना, उनका क्या काम होता है, जैसे कोई भी कंपनी है तो उसके बारे में क्या हमें, अ, जो को, कोई भी कंपनी होती है ना तो उसके बारे में पॉजिटिव न्यूज़ दिखाना या फिर उसकी जो पॉजिटिव साइड है किसी भी कंपनी की वो शो करना किसको, ऑडियंस वगैरह जो भी होती है। तो यहाँ पर आप नोट डाउन कर लो टू रिप्रेजेंट, ये क्यों यूज किया जाता है, तो to represent the, to represent the positive side of a company, positive side of a company in front of, in front of audience, ठीक है ना, in front of audience, audience आपका ऊपर लिखा हुआ है तो ये नोट डाउन कर लेना। ये चीज क्लियर हुई। जैसे कि अब मैं आपको बताता हूं तो आपने देखा होगा कई सारी कंपनीज क्या करती हैं, अपने ब्रांड एम्बेसडर यहाँ पे, अ, जो अच्छे अच्छे जो लोग होते हैं, जैसे आपका किसी ने अमिताभ बच्चन को बना लिया, ठीक है, तो ये आपके अलग-अलग कंपनीज अलग-अलग यहाँ पे एक्टर या एक्ट्रेस को जो फेस होते हैं, नॉन पॉपुलर फेसेस होते हैं, कोई क्रिकेटर हो गया, ठीक है, या फिर कोई यहाँ पे मुक्केबाज हो गया, तो इन सभी को यहाँ पे क्या बना दिया जाता है, ब्रांड एम्बेसडर बना दिया जाता है, ठीक है। तो बीए का मतलब भी देख लो, ब्रांड एम्बेसडर होता है। तो ये सब क्यों किया जाता है, ताकि कंपनी की जो इमेज है ना वो एक पॉजिटिव साइड निकल के आए कंपनी की लोगों के सामने, ठीक है। तो उसको बेसिकली बोला जाता है पब्लिक रिलेशंस, ठीक है ना। फिर इसी तरीके से हर कंपनी में एक पीआर टीम भी होती है, उसका काम यही होता है कि पब्लिक के सामने हमारी इमेज कैसी जा रही है वो सब देखना। अगर कंपनी को कुछ नेगेटिव यहाँ पे इंपैक्ट पड़ रहा है तो उसको, उसके लिए यहाँ पे आगे आकर के सफाई देना, कुछ प्रोवाइड करवाना कि हम क्या-क्या चीजें हमारी कंपनी के लिए ज्यादा वैल्यूएबल हैं जिससे कि पॉजिटिव साइड दिखेगी, ये सब का काम करती है ये पीआर टीम या फिर जो पीआर होता है। समझ में आया? चलिए थर्ड नंबर पे आते हैं। सबको समझ में अगर आपको आता जा रहा है तो फटाफट से हाँ बोलते जाना है, ठीक है ना। चलो अब देखो यहाँ पे एक हो जाता है आपका एडास, ठीक है ना, क्या हो जाता है आइडास। अच्छा ये मैंने आपको आइडा बता रखा था, याद है क्या, पहली वाली क्लास में एक्रोनिम्स की आइडा के बारे में मैंने आपको बताया था। तो ये आइडा का ही क्या है, एक न्यू फॉर्मेट है। क्या है आइडिया, आइडा का new and improved format, new and improved format है ये। अब इसमें क्या हुआ, बेसिकली आइडा तो सेम का सेम है, तो चलो मुझे बताओ यहाँ पे ए I D A का मतलब क्या क्या होगा, आप सभी को याद आपने कर रखा होगा, बताइए फटाफट से। ए का मतलब होता है अटेंशन, ध्यान देना, ए का मतलब क्या होता है अटेंशन या फिर अवेयरनेस। देन आपका आई का मतलब क्या होता है, इंटरेस्ट होता है। देन यहाँ पर डी का मतलब क्या होता है भाई, डी का मतलब होता है डिजायर। देन होता है एक्शन। इसके बाद में अब यहाँ पे जो नया ऐड कर दिया गया है ना एस, इस एस का मतलब होता है सेटिस्फैक्शन, कि भाई कस्टमर को क्या मिले, सेटिस्फैक्शन भी मिले जो भी मटेरियल प्रोवाइड करवाया गया है। काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट है भाई। देखो आपकी कंपनी का जो सामान है कस्टमर बार-बार कब खरीदेगा, जब उसे सेटिस्फैक्शन मिलेगा उस चीज से, ठीक है। तो आइडाज यहाँ पे अब आपका एक न्यू एंड इंप्रूव्ड फॉर्मेट है किसका, आइडा का ही। क्लियर है क्या, फटाफट से हाँ बोलो। चलिए आते हैं यहाँ पर फोर्थ नंबर पे। अच्छा एक बच्चा यहाँ पे, एक बच्चे ने यहाँ पे डाउट पूछा था वर्ड ऑफ माउथ को लेके। तो जो वर्ड ऑफ माउथ होता है ना, उसने पूछा था कि जैसे हम जो रिव्यूज देते हैं ऑनलाइन या फिर किसी के बारे में बातें बता रहे हैं, ये भी वर्ड ऑफ माउथ होगा या नहीं। देखो ओरिजिनली जो होता है ना वर्ड ऑफ माउथ का मतलब वो होता है ओरली किसी से बातें करना, है ना। ओरली आप क्या करें, किसी कंपनी का प्रचार करें, यानी कि मैं अपने फ्रेंड को, मैंने अपने फ्रेंड को कोई कार सजेस्ट करी तो वो सुन करके लेने चला गया, तो ये ओरल होता है, ठीक है ना। Word of mouth basically oral होता है, ये डायरेक्टेड होता है ओरली के टुवर्ड्स। लेकिन अब आप देख रहे हो ऑनलाइन वगैरह, जैसे लेटेस्ट से मेरा कोई फ्रेंड है, ठीक है, मेरा कोई फ्रेंड है और मैं हूँ, मैंने लेटेस्ट से मैं ये वाली क्लास कर रहा हूँ और मुझे ये वाली क्लास पसंद आई, तो मैं जाकर के अपने फ्रेंड को क्या बोलूँगा, अरे उन सर ने तो बहुत अच्छा पढ़ाया, आप एक बार उनका लेक्चर देखो अगर तुमको क्लैरिटी नहीं आ रही है तो। तो ये भी मैंने क्या बोला, इसको टेक्स्ट में बोला है ना, क्या करके बोला मैंने टेक्स्ट, ऐसा तो है नहीं कि मैं इससे ओरली मिलके मिलने जा रहा हूँ। तो आजकल मैसेजेस वगैरह में जो दिया जाता है, रिव्यूज दी जाती हैं, तो वो भी काइंड ऑफ आपका वर्ड ऑफ माउथ में ही आती हैं। ये मैं क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि आपको इससे उलझाया जा सकता है कि वर्ड ऑफ माउथ के आपसे पूछ लेगा which of the following is not a example of word of mouth, तो उसमें आपको ये रिव्यूज वाला ऑप्शन भी देगा या फिर आपको ये टेक्स्ट करने वाला ऑप्शन भी देगा। आप इसको गलत करके आ जाओगे, लेकिन ध्यान रखना ये गलत नहीं किया जाता, क्योंकि एज ऑफ नाउ आज के सेंस में ये मॉडर्नाइजेशन काफी हो चुका है, तो वर्ड ऑफ माउथ में ये चीजें भी आपकी इंक्लूड कर दी गई हैं। अरे बोलो हाँ, क्लियर हो गया क्या, डाउट तो नहीं रहेगा कोई? चलिए आते हैं, तो देखो अपना जो नेक्स्ट वाला एक्रोनेम है उसको नोट डाउन करिए। ये हो जाता है आपका क्यूआर कोड, ठीक है। क्यूआर कोड वैसे इजी है, ये तो सबको पता ही होगा। क्यूआर का मतलब होता है क्विक रिस्पॉन्स कोड, ठीक है ना। क्या होता है, क्विक रिस्पॉन्स कोड होता है। और इसका यूज क्यों होता है, ये ना अक्सर ऐसे क्वेश्चंस पूछ लिए जाते हैं। आप सोच रहे होगे सर सीआरएम में इसका हम क्यों यूज कर रहे हैं, क्योंकि बेसिकली आपका ये जो हमारे जो भी सामान वगैरह हम प्रोवाइड करवाते हैं उन सभी पे आजकल क्यूआर कोड लग के आने लगा है और कहीं कहीं ये पूछा जाता है, ठीक है। तो इसका मतलब होता है क्विक रिस्पॉन्स कोड। और ये होता क्या है बेसिकली, ये होते हैं scannable barcodes, scannable barcodes printed on a product, printed on a product, on a, आपसे ना ये डायरेक्ट डेफिनेशन ही पूछी जाएगी इसकी। क्या होता है, स्कैनेबल बारकोड होते हैं जो कि एक प्रोडक्ट पे प्रिंट होते हैं। इसका क्या मतलब, क्यों प्रिंट किए जाते हैं, to provide, to provide extra information, extra information about, information about the product, about the product, ठीक है। तो ये तो इसकी क्या हो गई, डेफिनेशन हो गई, आप लोगों ने लिख भी ली होगी। लेकिन क्वेश्चन ना आपका थोड़ा सा उलझा के ऐसे आएगा कि लेटेस्ट से वो आपसे यहाँ पे क्वेश्चन पूछेगा कि which of the following is used, क्या यूज किया जाएगा, which of the following is used. Question मैं इसका कराता हूं आपको, देखो क्वेश्चन कैसे घुमा के आएगा, है तो ये इजी ही, लेकिन क्वेश्चन की फॉर्मेट समझ लो। क्वेश्चन क्या पूछेगा, which of the following, which of the following वगैरह लिख लेना, ठीक है, is used, is used to bridge, is used to bridge offline, offline and online, आ, या फिर आप यहाँ पे ऑनलाइन मार्केटिंग या फिर शॉपिंग वगैरह लिख के दे देगा, ठीक है ना। शॉपिंग दे देगा या फिर आपका मार्केटिंग दे देगा, या फिर आपको यहाँ पर यूजर एक्सपीरियंस करके भी दे सकता है, यूजर एक्सपीरियंस, क्लियर है, एक्सपीरियंस। और ये जो यूजर एक्सपीरियंस होता है इसको यूएक्स बोला जाता है। चलिए खैर देखो यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका, which of the following is used to bridge, यहाँ पे क्या बोल रहा है, ब्रिज, ब्रिज का मतलब होता है जोड़ना। तो आपसे क्वेश्चन में पूछा गया कि ऐसा कौन सी चीज है जो कि जोड़ देती है ऑफलाइन और ऑनलाइन मार्केटिंग को, या फिर जो यूजर एक्सपीरियंस होता है उसको।
तो इसका आंसर होगा क्यूआर कोड। तो जो क्यूआर कोड होता है वो ऑनलाइन और ऑफलाइन जो एक्सपीरियंस है ना शॉपिंग करने का, उसको ब्रिज कर देता है। क्योंकि ये क्या करेगा आपको, उसने लेटेस्ट से आपने कोई कुछ कुछ सामान देखे होंगे तो उनमें क्या लिखा होता है, for more information scan the bar code. तो आप जैसे ही बारकोड को स्कैन करोगे, उस लिंक पे जाओगे तो आपको जो भी प्रोडक्ट की इंफॉर्मेशन है ऑनलाइन मिल जाएगी। तो एक तरीके से ऑनलाइन ऑफलाइन को जोड़ने का काम करता है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन पूछा जाता है, इसलिए मैंने आपको ये बताया। आते हैं अपने सिक्स वाले नंबर पे। यहाँ पे जो आपका सिक्स्थ नंबर का एक्रोनेम है ये हो जाएगा डीएम, ठीक है ना। क्या हो जाएगा? डीएम। डीएम का मतलब क्या है? डायरेक्ट मैसेज तो होता है, चलो ठीक है ये, लेकिन आपका डायरेक्ट मार्केटिंग भी होता है। क्या होता है? डायरेक्ट मार्केटिंग होता है। डायरेक्ट मार्केटिंग भी आपका एक काइंड ऑफ क्या है, सीआरएम का पार्ट बन जाती है। क्योंकि मैंने आपको याद है क्या, जब मैं आपको सॉफ्टवेयर हिस्ट्री की क्लास नंबर वन या टू मैंने कराई थी, तब मैंने आपको इसके बारे में बताया होगा डायरेक्ट मार्केटिंग या फिर डायरेक्ट डेटाबेस या फिर डेटाबेस मार्केटिंग, ये सब मैंने आपको समझाया था ना। तो वही होता है आपका डीएम। बस इसका शॉर्ट फॉर्म वगैरह ध्यान में रखना अगर कभी पूछ ले तो इन केस। अच्छा, एक बच्चे ने यहाँ पे मुझसे हाँ एक चीज और पूछी थी कि सास जो है इसके सर एग्जाम्पल बता दो। तो देखो सास जो होता है ना वो आपका सॉफ्टवेयर एज अ सर्विस, इसके एग्जाम्पल्स नोट डाउन कर लो। मुझे लगता है कि ये क्वेश्चन भी आपका वैलिड है और ये पूछा जा सकता है एग्जाम्पल्स के फॉर्मेट पे। अगर आपको नहीं पता होगा तो बड़ी दिक्कत हो जाएगी। कुछ तो मैंने पहले भी दे दिए थे, ये भी देख लो। व्हाट्सएप जो है आपका एक सास प्रोडक्ट है। सास का मतलब क्या होता है? देखो सास का मतलब होता है software as a service, as a service, यानी कि आपको एक सॉफ्टवेयर प्रोवाइड करवा दिया करवा दिया गया या फिर आपको कोई एप्लीकेशन दे दी गई, उस एप्लीकेशन में आपकी जो भी इंफॉर्मेशन है ना वो क्लाउड में क्लाउड में आपकी सेव होती जा रही है। तो जैसे व्हाट्सएप को जब आप क्या कर लेते हो, बैकअप कर लेते हो, तो उस आपकी जो भी इंफॉर्मेशन है वो कहाँ पर चली जाती है, क्लाउड में चली जाती है। इसलिए आपका ये जो है सास सर्विस है। गूगल के जितने भी हो गए, गूगल का ना पूरा का पूरा जो स्वीट है वो भी आपका सास सर्विस होती है। माइक्रोसॉफ्ट का सूट हो गया, उसमें अगर आप क्लाउड में डाल दोगे जो रिसेंट वाले ऐप्स आए हैं तो वो भी आपका सेव रह जाता है। जोहो का सूट हो गया, ठीक है ना। तो जितने भी आपके अलग अलग पैकेज हैं, अलग अलग पैकेज में जो भी चीजें आपकी क्लाउड में जा रही है ना, वो अब ऐसी बात समझ लो आप कि किसी कंपनी ने कोई ऐप डेवलप किया, उसमें आपकी इंफॉर्मेशन अगर सेव हो रही है क्लाउड में, यानी कि आप उसे एक फोन में यूज करके दूसरे फोन में अगर यूज करते हो तो पिछला आपका सारा डेटा आ जाएगा। तो वो सारी की सारी सर्विसेज आपकी सास कहलाती हैं। अरे कंफ्यूजन खत्म हो गया अब। तो यहाँ पर आपका व्हाट्सएप हो गया, ईमेल हो गया, जीमेल हो गया, फेसबुक हो गया, ये सारे के सारे क्या हैं, ये सात सर्विसेज हैं। अरे बोलो हाँ, क्लियर हो गया। सास ऐसा समझ लो भाई, सास ने सारी की सारी इंफॉर्मेशन आपकी पहले की इकट्ठी करके रखी है, ठीक है ना। अरे बोलो हाँ, क्लियर है, कभी भी डाउट में मत आना। इसके एग्जाम्पल से ही अब क्वेश्चन पूछा जाएगा। फुल फॉर्म तो इन्होंने पिछली साल ही पूछ लिया, तो मुझे नहीं लगता कि इस बार ये सास का ही पूछेंगे। इसके लिए तो हम इतने सारे यहाँ पे एक्रोनिम्स करने लग रहे हैं। बात समझ में आ रही है क्या? तो भाई देखो बहुत मेहनत करनी पड़ेगी इन सब चीजों में।
चलो खैर आते हैं यहाँ पे एट्थ नंबर पे। और हाँ, मैं जितनी भी चीजें बताता हूँ उनको बड़े ध्यान से अपने माइंड में फिट कर, फीड करते जाना। मैं आपको इतना एक्सप्लेनेशन क्यों दे रहा हूँ, क्योंकि क्वेश्चन जो है ना वो आपका लैंग्वेज को घुमा करके दिया जाएगा, उसमें आपको दिमाग से ही सोचना पड़ेगा, ठीक है ना। तो अब आप लोग धीमे धीमे आप इसके कस्टमर रिलेशन के भी जो सेक्शनल मॉक वगैरह हैं वो थोड़े बहुत देना स्टार्ट करो, देखो उसमें क्या कुछ नंबर बन रहे हैं आपके। वैसे अभी सीआरएम आपका काफी कुछ बचा हुआ है, ठीक है ना। जो बच्चे पूछ रहे हैं कितना क्या बचा है, अभी काफी बचा है। अभी तो मैंने आपको बेसिक सीआरएम कराया, सॉफ्टवेयर हिस्ट्री कराई इसकी, और अभी मैं आपको एक्रोनिम्स करा रहा हूँ। इसके बाद में हमें टाइप्स ऑफ सीआरएम पढ़ने हैं, प्रॉफिटेबिलिटी पढ़नी है, काफी कुछ पढ़ना बाकी है। तो लेकिन अभी थोड़ा थोड़ा तो उससे आपको आइडिया पड़ेगा, आप जो चीजें सीख रहे हो वो अप्लाई भी कर पा रहे हो या नहीं, ठीक है ना। चलिए एट्थ नंबर पे यहाँ पे देखो, और ये जो है आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको बहुत अच्छे से नोट डाउन करिए। ये होता है आपका कैन स्पैम, ठीक है ना। क्या है ये आपका कैन स्पैम है। इसका सबसे पहले तो हम फुल फॉर्म देखते हैं और क्यों इंपॉर्टेंट है ये आपका ये भी समझेंगे, है ना। तो देखो कैन स्पैम का मतलब होता है कंट्रोलिंग द, ध्यान से नोट डाउन करना, सी से क्या हो गया कंट्रोलिंग, देन हमने लगाया द, ए से हो गया असॉल्टिंग, कंट्रोलिंग द असॉल्ट, अच्छा ठीक है, ये असॉल्ट रहेगा आपका। और फिर एन से क्या हो जाएगा ऑफ नॉन, देखो यहाँ पे एन से क्या हो गया नॉन सॉलिसिटेड, नॉन सॉलिसिटेड, ठीक है ना, सॉलिसिटेड ये हो गया। देन इसके बाद आपका पी से देखो यहाँ पर क्या हो जाता है, ये एन से नॉन हो गया, बीच में डैश है, ये एस हो गया, पी से हो जाता है पोर्नोग्राफी, क्या हो जाता है पोर्नोग्राफी, देन आपका एंड ए से हो जाता है एंड, और आपका एम से हो जाता है मार्केटिंग। तो ये जो है बेसिकली आपका एक रूल है, ठीक है ना, जो कैन स्पैम है ना, ये काइंड ऑफ रूल क्या, ये एक लॉ है किसका, यूएस, यूएस लॉ है जो कि पास किया गया था आपका 2003 में। अब इसके बारे में क्यों इंपॉर्टेंट है, आपने देखा होगा अक्सर आपके पास जो भी बिजनेस से रिलेटेड मेल आते हैं, ठीक है ना, जितने भी आपके पास अब मेल आते हैं, मेल वगैरह ईमेल पे, तो उसमें ना एक ऑप्शन रहता है अनसब्सक्राइब लिख के आता है, ठीक है। अब आप सोचते हो कि सर इन लोगों ने तो हमें खुद ही मेल किया हुआ है कंपनी वालों ने, तो उसमें साइड में एक ये अनसब्सक्राइब खुद को ही करने के लिए क्यों डाल रहे हैं? तो इनके ऊपर ना ये लॉ बैठाया गया है कि अगर आप कोई भी बिजनेस से रिलेटेड आप मेल कर रहे हो तो आपको उसमें अपने मेल में ही अनसब्सक्राइब का ऑप्शन डाल के भी देना पड़ेगा कस्टमर को। क्योंकि होता क्या था पहले ये था कि जो पोर्नोग्राफी वगैरह है, जैसे पोर्नोग्राफी सबको पता होगा, जो नॉन सॉलिसिटेड पोर्नोग्राफी होती है और जो मार्केटिंग होती है इसकी, उसको रोकने के लिए, ठीक है ना, इससे जो असॉल्ट होता है कस्टमर का, पहले क्या किया जाता था, कुछ भी उठा करके मेल कर दिया जा रहा है, किसी भी टाइप की चीजें मेल की जा रही हैं, कुछ भी मार्केटिंग करने के लिए मेल कर दिए जा रहे हैं, ठीक है। तो इस सभी को रोकने के लिए यहाँ पे क्या किया गया, यूएस ने एक लॉ निकाला 2003 में, जिसमें क्या बोला गया कि अगर आपके बिजनेस, यानी कि अगर यूजर को ऐसा लगेगा कि आप जो मेल भेज रहे हो वो उसके लिए ठीक नहीं है, तो वो उसको अनसब्सक्राइब कर पाएगा, यानी कि उसे नहीं लेनी है आपकी सर्विस तो नहीं लेगा, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है, इसको बहुत अच्छे से आप लोग ध्यान में रखिएगा। Can spam का फुल फॉर्म ध्यान में रखना, और यूएस लॉ ने इसको 2003 में पास किया, यूएस का ये बेसिकली एक लॉ है, और ये क्यों किया गया, जिससे जो यूजर हैं उनको लेकर के ये किया गया है, ठीक है ना।
खैर यही इसके लिए इंपॉर्टेंट बात है। और चलिए खैर ये क्यों किया गया है, ताकि कंपनी क्या करे, कस्टमर का हैरेसमेंट ना कर पाए, ठीक है ना। तो हम जब चाहें अपना अनसब्सक्राइब कर सकते हैं। बात पूरी समझ गए ना, कोई डाउट तो नहीं है इसमें। चलिए अगले वाले पे आते हैं। यहाँ पर आपका नाइन्थ नंबर पे क्या हो जाता है, नाइन्थ नंबर देखो सीएमएस, ठीक है ना। क्या हो गया ये हमारा सीएमएस हो गया। सीएमएस का मतलब क्या होता है, content management system. Content management system होता है इसका फुल फॉर्म। अब इसमें बेसिकली होता क्या है, जैसे कि आपके सामने कोई आप वेबसाइट देख रहे हो, ठीक है ना, आपके सामने बढ़िया सी वेबसाइट खुल के आ गई है, उसमें कई सारे आपने देखा होगा यहाँ पर ऑप्शंस पड़े रहते हैं। यहाँ पर अबाउट अस का सेक्शन होगा, फिर आपका यहाँ पे कॉन्टैक्ट अस का सेक्शन होगा, फिर उसकी प्राइवेसी पॉलिसीज होंगी, कुछ कुछ यहाँ पे आपको टैब वगैरह देखने को मिलते हैं। तो ये सब डेवलप कौन करता है, जो एक वेब डेवलपर होता है, ठीक है ना। जो एक वेब डेवलपर है वो इन सभी चीज़ों को डिजाइन करता है। तो अब क्या है कि वेब जो वेब वेब डेवलपर है या फिर जो लेटेस्ट से वेब डेवलपर को सब कुछ आता होगा, वेब डिजाइनिंग वगैरह करनी कर लेता होगा, लेकिन लेटेस्ट से मैं अभी खुद अपनी वेबसाइट वगैरह डिजाइन करना चाहता हूँ और मुझे टेक्निकल नॉलेज ज़्यादा है नहीं, तो मैं क्या करूंगा, मैं सब कुछ तो एच टी एम एल फॉर्मेट पे इस वेबसाइट को बना नहीं पाऊंगा। तो ऐसी कुछ वेब एप्लीकेशन डिजाइन कर दी गई हैं। अब कुछ वेब एप्लीकेशन क्या कर दी गई हैं, डिजाइन कर दी गई हैं कि अगर आप अपनी वेबसाइट वगैरह या फिर आपको जो भी यहाँ पे क्रिएट करना है तो उसको आप क्या कर पाओ, ईजिली क्रिएट कर पाओ, एडिट कर पाओ अपनी वेबसाइट वगैरह को। या फिर आपको क्या करना है कि उसमें आप कुछ अपना कंटेंट वगैरह डालना चाहते हो तो वो बहुत आराम से डाल पाओ। आपको एच टी एम एल की चाहे इन्फॉर्मेशन हो या नहीं हो, वेबसाइट आपको बनानी हो, बनानी आती हो या नहीं आती हो, तो जो नॉन टेक्निकल यूजर्स होते हैं उनके लिए ये काफ़ी हेल्पफुल होता है, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान में रखना कि ये किसके द्वारा दिया जाता है सीएमएस, तो आई मीन किसके लिए यूजफुल होता है, तो जो अपनी वेबसाइट डेवलप कर रहा है उसके लिए यूजफुल होता है, ना कि यूजर के लिए, ठीक है। यूजर के लिए हेल्पफुल होगा क्या, नहीं होगा भाई। बनाने में सहूलियत तो जो बनाने वाला है उसे मिलनी चाहिए ना, यूजर को तो बस उसे स्क्रॉल करके देखना है, ठीक है। बात समझ गए क्या? अच्छा, अब इस सीएमएस को और भी हेल्पफुल बनाने के लिए इसको अभी रिसेंटली एक नया टर्म इसके लिए यूज किया जा रहा है, सीओएस का, ठीक है ना। तो इसका फुल फॉर्म भी ध्यान में रखना, आजकल ये ट्रेंड में ज्यादा चल रहा है सीओएस। इसको बोला जाता है कंटेंट ऑप्टिमाइजेशन सिस्टम। क्या बोलते हैं इसको? कंटेंट ऑप्टिमाइजेशन सिस्टम इसको बोला जाता है। अरे बोलो ये चीज समझ में आई क्या? फटाफट से हाँ बोलते जाना है आपको, ठीक है ना। क्लियर हो गया क्या? सीओएस आपका क्या होता है, सीएमएस क्या होता है, ठीक है। तो ये सब चीजें आ जाती हैं आपकी सीएमएस वगैरह में। आते हैं अपने टेंथ नंबर का, जो हमारा नेक्स्ट यहाँ पे एक्रोनिम हो जाता है टेंथ नंबर का। चलो देखो इसको। अब देखो यहाँ पर मैंने आपको कल थोड़ा सा सीटीआर वगैरह के बारे में बताया था, तो यहाँ पर आपकी ना तीन चार टर्म होते हैं। जैसे कि एक होता है आपका सीपीसी। अच्छा, मैंने आपको सीपीए करा रखा है क्या, कॉस्ट पर एक्शन?
मैंने आपको शायद कल कॉल टू एक्शन कराया था, सी टी ए कराया था, है ना। तो सी पी सी हो गया, फिर आपका सी पी एल हो गया, ध्यान से समझना, और फिर आपका एक हो जाता है सी पी ए। ये तीनों क्या टर्म होते हैं, क्या चीजें हैं, इनके बारे में आपको थोड़ा सा यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, दिमाग लगाना पड़ेगा। ये आपका इलेवेंथ वाला हो गया और ये ट्वेल्थ वाला। तो अब देखो, जब भी हम सीपीसी की बात करते हैं, कलर को एक बार चेंज करूंगा, देखो सीपीसी की हम जब भी बात करेंगे इसका मतलब क्या होता है, कॉस्ट पर क्लिक, ठीक है ना। क्या हो गया, कॉस्ट पर, कॉस्ट पर क्लिक हो गया। और यहाँ पर अगर हम सीपीएल की बात करेंगे तो ये हो जाता है कॉस्ट पर लीड, और ये जो आपका सीपीए है ये हो जाता है कॉस्ट पर एक्शन, ठीक है। तो अब तीनों ये जो टर्म लिखे हुए हैं इनका क्या मतलब है, क्या कुछ होता है ये, ठीक है, ये हम एक बार समझ लेते हैं फटाफट से। तो यहाँ पर जब भी हम बात करते हैं सीपीसी की, ठीक है ना, सीपीसी पहले ना सीपीए आता है आपका, है ना, कॉस्ट पर एक्शन। तो देखो जितने भी यहाँ पे आप देखते हो ना ऑनलाइन एडवर्टीजमेंट वगैरह आते रहते हैं, एफबी पे आते हैं, ये मैंने आपको कल बताया हुआ है, जो मैंने आपको पीपीसी बताया था, या फिर ये जब पे पर क्लिक वाली बात आती है ना, तो एफबी हो गया आपका, यूट्यूब हो गया और वेबसाइट्स वगैरह हो गई जितनी भी, यहाँ पर आप एड्स वगैरह देखते हो ना, तो इनको जब भी कोई कंपनी ऐसे ऐड देती है, प्रोवाइड करवाती है, तो उसके लिए ना वो क्या करती है, एक तो वो सीपीए लगाती है, यानी कि वो बोलती है कि आप अपनी वेबसाइट पे, अपने यूट्यूब पे या फिर एफबी पे जितने भी ऐड दिखाओगे, यानी कि जो भी आप इंप्रेशन दोगे, यहाँ पर जितना आप इंप्रेशन दोगे उस पर जो एक्शन लिया जाएगा उसकी क्या कॉस्ट होगी। ध्यान देना किसकी, यहाँ पर इंप्रेशन की, क्लिक करने की, या फिर आप देखते हो कई सारे आपसे फॉर्म फिल करने को बोला जाता है, तो फॉर्म सबमिट होने की। ये फॉर्म सबमिट होने का क्या मतलब होता है, सर्वे आप देखते होगे, ये कहीं कहीं आपको सर्वेज वगैरह करने को आते हैं, यहाँ पर लिख देता हूँ सर्वे वगैरह करने को आते हैं, तो ये सब सर्वे हुआ, फॉर्म सबमिट हुआ, इंप्रेशन हुआ, इस पर किसी भी लिंक पे क्लिक करने को क्यों बोला जाता है, कुकीज वगैरह आती हैं वो क्यों यूज की जाती हैं। आप जो भी फॉर्म सबमिट कर रहे हो उसमें आप अपना नाम वगैरह जो भी लिख के देते हो ना, उस डेटा का यूज किया जाता है। आप जो भी सर्वे यहाँ पे भर के भेज रहे हो, लेटेस्ट से आपने बोला आपके एरिया में उन्होंने दस लोगों को ऐसा सर्वे दे दिया कि बताओ भाई आपको कौन सी कार पसंद है, तो जो भी कार इसमें दस में से ज्यादातर लोगों को पसंद होगी, फिर उनको उस हिसाब से यहाँ पे आपके एरिया के लोगों को टारगेट किया जाएगा, है ना। तो इस तरीके से मार्केटिंग टीम पूरी काम कर रही होती है। तो ये होता है आपका कॉस्ट पर एक्शन। और फिर अगर मैं यहाँ पर आपसे बात करूं कॉस्ट पर क्लिक, देखो यहाँ पर तो मैंने दिखा दिया कि चलो ये एक्शन वगैरह जो भी हो रहा है ये सब हुआ। तो कॉस्ट पर क्लिक क्या होता है, यहाँ पर होती है अमाउंट ऑफ मनी, ध्यान देना अमाउंट ऑफ मनी क्या बोल रहा है भाई कि जो अमाउंट ऑफ मनी आप स्पेंड कर रहे हो या आ, किस पर स्पेंड कर रहे हो भाई, जो भी आपने एड कैंपेन चलाई, जो आपने एड कैंपेन चलाई उसमें क्लिक होने की, यानी कि इसमें अब ये तो हो गया, चलो ठीक है आपके सामने ना दिखा दिया गया कि ये फॉर्म आपको फिल करना है, इसमें दिखा दिया गया ये सर्वे देना है, अब कस्टमर यहाँ पे सर्वे दे रहा है नहीं दे रहा है कोई गारंटी नहीं है। लेकिन जब हम बात करते हैं कॉस्ट पर क्लिक की, यानी कि उसने क्लिक किया है उस लिंक पे, अब आगे वो भर रहा है नहीं भर रहा है नहीं पता, बट जो लिंक उसके सामने आई ना उस पर उसने क्लिक किया उस एड कैंपेन को यहाँ पे एक तरीके से सक्सेसफुल बनाने के लिए। तो यहाँ से क्या पता चलता है कि आपकी कैंपेन कितनी इफेक्टिव रही, ठीक है ना। अगर आपसे कभी क्वेश्चन पूछा जाए, देखो क्वेश्चन कैसे घुमा घुमा के पूछे जाएंगे, ध्यान देना।
एक तो यहाँ पे जगह नहीं है, यहाँ पे आओ। अगर आपसे कभी भी पूछा जाए किसी भी कैंपेन की, किसी भी एड कैंपेन की, क्वेश्चन का फॉर्मेट सीख रहे हो आप लोग, आ, किसी भी एड कैंपेन की जो इफेक्टिवनेस है, क्या है भाई, इफेक्टिवनेस हो गई या फिर उसका जो प्रॉफिटेबिलिटी हो गई किसी भी एड कैंपेन की प्रॉफिटेबिलिटी, तो ये कौन से यहाँ पर फैक्टर पे डिपेंड करती है? तो ये डिपेंड करती है आपका सीपीसी पे। किस पर डिपेंड करेगी? कॉस्ट पर क्लिक पे डिपेंड करेगी, ना कि कॉस्ट पर एक्शन पे। आपको चार ऑप्शन दिए जाएंगे, उनमें तीन ये भी रहेंगे, एक कोई और रहेगा, लेकिन ध्यान में रखना कॉस्ट पर क्लिक जो है वो आपकी इफेक्टिवनेस बताती है किसी भी एड कैंपेन की। अरे बोलो हाँ क्लियर है तो फटाफट से हाँ बोलते जाना है, ठीक है ना। चलो अब देखो यहाँ पर आपका आता है ये बचा सीपीएल। सीपीएल क्या होता है? आ, देखो यहाँ पे क्या होता है आपका सीपीएल। सीपीएल के मैं आ, मैंने आपको क्या बताया, कॉस्ट पर, कॉस्ट पर तो आपने लिख लिया होगा, एल का मतलब लीड। मैंने आपको बताया हुआ एक लीड क्या होती है, लीड कौन निकालता है बताओ जरा, ये लीड कौन देता है? लीड सेल्स टीम को दी जाती है, किसके द्वारा? मार्केटिंग टीम के द्वारा। अब देखो ये चीज मैंने आपको मार्केटिंग और सेल्स वाला जो एसएलए है ना वो पहले क्यों बताया, क्योंकि अब देखो इसका लगातार यूज हो रहा है, आप देख रहे होगे कॉन्टिन्यूसली दो क्लासेस से हमको मार्केटिंग टीम का और सेल्स टीम का हम कॉन्टिन्यूसली यूज करने लग रहे हैं। तो जब आपने एसएलए को समझ लिया ना, वहां पर आपने इन सभी टीम को समझा, तब इन टर्म्स का आगे हम यूज कर रहे हैं, तभी तो आपको समझ में आ रही हैं चीजें। अब यहां मैं जितने भी एक्रोनिम्स का यूज करवा रहा हूं, ये क्वेश्चन तो इससे पूछे ही पूछे जाएंगे, बट वो एक चीज ये भी होती है कि आप लेक्चर में कौन सी चीज किस जगह डाल रहे हो, आपके माइंड में चीजें फिट होती जाएंगी, वो ऐसे ही होंगी, है ना, ब्रिक बाय ब्रिक। चलिए खैर देखो यहाँ पर क्या हुआ, लीड, लीड जो है आपकी जो लीड ली जाती है ना वो यहाँ से ली जाती है। अच्छा ये सीपीएल आप कैसे लीड प्रोवाइड करता है देखते हैं। तो ये बेसिकली क्या हो गया कि मैंने यहाँ पे अपना ऐड वगैरह तो डाल दिया, बढ़िया है सब कुछ, उस ऐड को यहाँ पे सर्वे वगैरह को भर के भेज दिया यहाँ पे कस्टमर ने, और उसकी ईमेल आईडी वगैरह वेरीफाई कर ली मार्केटिंग टीम ने, सब कुछ हो गया। तो हमें यहाँ पर एक लीड मिल गई, ऑथेंटिक लीड मिली। कैसे मिली? तो ये सीपीएल क्या है बेसिकली, तो इस लीड को एक्वायर करने के लिए कितनी कॉस्ट लगी, यानी कि हमें इस लीड को प्राप्त करने के लिए कितना पैसा खर्च करना पड़ा। अब ये चीज बताते टाइम ना मैंने ये पैसा खर्च करना, कस्टमर को एक्वायर करना, कुछ याद आ रहा है? दिमाग की कोई घंटी बज रही है कि नहीं बज रही है? अगर नहीं बज रही है ना तो बजाओ, ठीक है। तो देखो ये होता है आपका, मैंने एक टर्म बताया था कस्टमर एक्वाइजिशन कॉस्ट, ठीक है ना, क्या बताया था? सीएसी बताया था, याद आ रहा है ना। तो सीएसी का अगर आपसे कभी क्वेश्चन पूछा जाए कि जो कस्टमर एक्विजिशन कॉस्ट होती है वो किस पे डिपेंडेंट होती है, ठीक है ना, अगर आपसे क्या पूछे जो कस्टमर एक्विजिशन कॉस्ट है, ये मैंने बता चुका हूं ऑलरेडी, फिर से लिखवा भी देता हूं। सीएसी क्या होता है? कस्टमर एक्विजिशन कॉस्ट होती है, एक्विजिशन कॉस्ट होती है। तो ये सीएसी को यहाँ पे डिसाइड कौन करता है? तो ये सीपीएल जो है ना यही डिसाइड करता है। यानी कि आपको जो लीड मिली है ना वही तो आगे चल के कस्टमर बनेगा, उस लीड पे जो पैसा खर्च किया गया है वही तो आपका कहीं ना कहीं कस्टमर को एक्वायर करने में कॉस्ट लगी है। तो एक बहुत बड़ा फैक्टर जो सीएसी को डिसाइड करता है, मैं क्या बोल रहा हूँ, एक बहुत बड़ा फैक्टर, यानी कि एक दो फैक्टर और है, लेकिन ये सबसे बड़ा फैक्टर है आपका सीपीएल।
का। अरे बोलो हाँ क्लियर हुआ है तो फटाफट से बोलो, ये सभी चीजें समझने में ना अरसा चला जाता है। चलो खैर ये सब आपको अब समझ में आ गया होगा, फुल फॉर्म वगैरह क्लियर है। क्वेश्चन अगर ऐसे घुमा के पूछेगा तब भी आप लोग बता दोगे ना, क्लियर है ना। चलिए आगे आते हैं, यहाँ पर आपके कितने हो गए ये खत्म, आ, ये आपके ट्वेल्व हो गए हैं। आज के थर्टींथ नंबर के हम जो एक्रोनेम है उस पर चलते हैं। मैंने आपको एक बार मुझे कमेंट करके बताना कितने मैं आपको अभी तक एक्रोनेम्स जो है करा चुका हूँ, ठीक है ना। चलिए खैर थर्टींथ नंबर का देखो यहाँ पे, तो ये आपका हो जाता है जीए, ठीक है ना। क्या हो जाता है जीए। जीए का मतलब होता है गूगल एनालिटिक्स। अब आप कहोगे सर यहाँ पर हमें गूगल एनालिटिक्स की क्या जरूरत पड़ गई, तो देखो भाई गूगल एनालिटिक्स की ये जरूरत पड़ गई, सबसे ज्यादा जो सर्च की जाती हैं चीजें वो कहाँ से की जाती हैं, गूगल से की जाती हैं। तो यहाँ पर कंपनियाँ क्या करती हैं, गूगल एनालिटिक्स का यूज करती हैं। जैसे लेटेस्ट से मेरी कोई कंपनी है, ठीक है, <coughs> अरे यार <coughs> बड़ा चिल्लाना पड़ता है इस क्लास में। देखो <coughs> तो देखो यहाँ पर जो आ, मार्क जो कंपनी है वो क्या करती है, कंपनी की जो मेनली मार्केटिंग टीम होती है, ठीक है ना, मार्केटिंग टीम को मैंने एमटी लिख दिया। तो मार्केटिंग टीम क्या करती है अपने जो भी इनका यहाँ पे सामने, अच्छा एक बात बताना जरा कमेंट सेक्शन में कि जैसे कोई कस्टमर है, ठीक है, अभी वो कंपनी का कस्टमर बना नहीं है, लेकिन मार्केटिंग टीम उसको यहाँ पे अप्रोच करना चाह रही है, तो मैंने आपको क्या नाम बताया था, उसका क्या नाम होता है, चलो बताओ नीचे फटाफट से। तो यहाँ पर बेसिकली मार्केटिंग टीम क्या करती है, उनके जो भी कस्टमर है, टारगेटेड कस्टमर है, ठीक है ना, तो उनके वहाँ पर वो क्या करती है, उन्होंने क्या सर्च किया, उनकी ऑडियंस है कैसी बेसिकली, यानी कि to know their audience, to know their, sorry basically मैं ऑडियंस क्यों लिख रहा हूँ यहाँ पे, टू नो देयर, यहाँ पे ऑडियंस की जगह यहाँ पे जो वर्ड होता है वो क्या होता है, चलो एक बार बताओ कमेंट करके, मैं अभी फिर से यूज ही नहीं करूँगा मैं इस वर्ड को। To know about their future customers, ठीक है ना, फ्यूचर कस्टमर्स, ठीक है ना, यानी कि उनके जो होने वाले कस्टमर है ना उनके बारे में क्या इंफॉर्मेशन है, यानी कि वो कौन से कौन कौन से पेज को एक्सेस करते हैं, किस टाइप की चीजें उन्हें पसंद है, उनका पाथ क्या है, यानी कि वो गूगल पे क्या सर्च करते घूमते रहते हैं। तो ये जो सर्विस होती है ना गूगल एनालिटिक्स की, ये गूगल के द्वारा ही प्रोवाइड करवाई जाती है कि किसी भी वेबसाइट का ट्रैफिक वगैरह कैसा है, ठीक है ना। यानी कि लेटेस्ट से मेरी कोई वेबसाइट है, मैं उस पर देखो जैसे आपको एक एग्जाम्पल देके बताता हूँ, ठीक है, कैसे इसका यूज किया जाता है। सपोज करो मेरी वेबसाइट है, आ, आ, ये जो कॉस्मेटिक्स होते हैं, ठीक है ना, मेरी एक वेबसाइट है कॉस्मेटिक्स की, उसमें मैं कई सारे कॉस्मेटिक के बारे में बताता हूँ। अरे गलत उठा लिया यार, कॉस्मेटिक क्या क्या होते हैं, जैसे आईलाइनर हो गया, ठीक है, आईलाइनर हो गया और पाउडर हो गया, ठीक है, तो जो भी कॉस्मेटिक होते हैं ना अलग अलग टाइप के, तो मैं उन सभी के बारे में अलग अलग यहाँ पे आर्टिकल्स वगैरह लिखता हूँ। अब एक कंपनी आई, वो उठ करके आती है, उसने देखा ये वेबसाइट है कॉस्मेटिक्स की और बहुत बढ़िया मेरी वेबसाइट चलती है। गूगल एनालिटिक्स का काम यही होता है, वो दिखा देता है कि कौन सी वेबसाइट सबसे टॉप पर चल रही है एक पर्टिकुलर कैटेगरी में, ठीक है ना। तो उस कंपनी को पता चला कि भाई ये वेबसाइट है। अब उस वेबसाइट पे वो आके देखेगा कि भाई यहाँ पे इस वेबसाइट की कौन से पेज पे ज़्यादा ट्रैफिक आता है। मैं आईलाइनर वाले जो मेरा ब्लॉग है उसमें लोग ज़्यादा देखते हैं, पाउडर वाला जो मैं ब्लॉग लिखता हूँ उसको लोग ज़्यादा सर्च करते हैं, या फिर लोगों की इंगेजमेंट जो है कौन से पेज पे ज़्यादा आती है।
और एक टर्म उठा लो, कोई भी पाउडर हो गया, क्रीम उठा लो कोई भी, ठीक है। तो यहाँ पे किसके ऊपर मतलब ज़्यादा आपका आ, क्या बोलते हैं जो ट्रैफिक है वो आ रहा है। तो जैसे ही उसने कॉस्मेटिक कंपनी ने देखा कि अरे भाई यहाँ पर जो है ना फेयरनेस क्रीम के ऊपर सबसे ज्यादा यहाँ पे क्या आ रहे हैं, लोग आकर के रुक के देख रहे हैं। फेयरनेस क्रीम के बारे में जब मैं बताता हूँ तो आपने देखा होगा कहीं कहीं जो मोस्ट कॉमन डाउट्स होते हैं, जैसे कि आपका कैसे पिंपल्स को दूर करें, ये वो है ना, ये फलाना दिमागा चीज़ें, तो वो सब आपका नीचे लिखा रहता है। तो उसने देखा भाई कस्टमर जो है वो आपका जो भी यहाँ पे यूजर आ रहा है ना इस वेबसाइट के ऊपर, वो रुक रुक के ये सारी की सारी चीजें पढ़ रहा है, उसका रुकने का जो एंगेजमेंट टाइम है वो काफी ज्यादा है। तो उसने देखा भाई यानी कि फेयरनेस क्रीम की ज्यादा डिमांड होने वाली है। तो वो क्या करेगा भाई, मार्केट जो आपका मार्केटिंग टीम है वो इन कस्टमर्स के बारे में जानेगी कि भाई फेयरनेस क्रीम के ये कस्टमर ज़्यादा देखते हैं, तो उनको उसी तरीके से अप्रोच करेगी फिर वो कि आपको हमारी अगर आप फेयरनेस क्रीम लोगे तो आपकी स्किन बिल्कुल ऐसी हो जाएगी जैसे कि आ, मक्खन जैसी एक स्किन हो जाएगी, बिल्कुल कहीं कोई भी वो नहीं रहेगा, क्या बोलते हैं, पिंपल वगैरह, ठीक है। तो समझ रहे हो ये सारी की सारी चीज़ें। चलो खैर ये हो गया, आई होप आपको ये समझ में आया होगा गूगल एनालिटिक्स का क्या यूज होता है। चलिए आगे आते हैं। यहाँ पर आपका एक होता है सी एक्स और फिर आ, कौन से नंबर का है ये आपका फोर्टीन्थ नंबर का है, सी एक्स हो गया या फिर आपका यू एक्स हो गया। अब ये सी एक्स और यू एक्स का क्या मतलब होता है? सी एक्स का मतलब होता है कस्टमर एक्सपीरियंस, ठीक है। कस्टमर एक्सपीरियंस क्या होता है? ये आपका कस्टमर एक्सपीरियंस होता है और यू एक्स होता है आपका यूजर एक्सपीरियंस। तो इन दोनों चीजों को भी आप एक बार नोट डाउन कर लीजिए, ठीक है। यूजर एक्सपीरियंस हो गया और कस्टमर एक्सपीरियंस हो गया। तो बस इसमें कुछ खास नहीं है, वही एक्सपीरियंस का मतलब होता है कि आपने कोई भी लेटेस्ट से मैंने सामान प्रोवाइड करवाया मेरी कंपनी ने। अब देखो अगर फेयरनेस क्रीम की बात करें, मैंने अपनी फेयरनेस क्रीम बेच तो दी कि चलो आपको बिल्कुल आपका चेहरा बिल्कुल मक्खन जैसा हो जाएगा, बिल्कुल एकदम सही, बिल्कुल क्लीन हो जाएगा, उसमें जो भी दाने वगैरह है वो चले जाएंगे। लेकिन हुआ क्या, उसका उल्टा हो गया और मुझे उल्टे बहुत सारे दाने आ गए। तो क्या वो आपकी क्रीम अब कभी लेगा? नहीं लेगा, और ऊपर से आपका नेगेटिव वर्ड ऑफ माउथ और जाएगा। तो बस यही चीज़ होती है। जैसे कि अगर आप कस्टमर एक्सपीरियंस है ना जो, और जो चीज़ आपकी जो कंपनी कस्टमर एक्सपीरियंस पे ध्यान देती है, यूजर एक्सपीरियंस पे ध्यान देती है, वही ज़्यादा आगे तक जाती है, ठीक है। जैसे कि आपका एप्पल वगैरह हो गया, इनका सॉफ्टवेयर तो भाई एकदम गजब का होता है, ठीक है। तो ये सारी की सारी चीज़ें हैं, समझ गए हो गया आई होप। तो इसमें आपका बाकी ज़्यादा कुछ नहीं, बस यही पूछा जाता है फुल फॉर्म वगैरह क्या होते हैं, ठीक है ना। तो ये याद कर लो। और बाकी आज का सेशन यहीं पे एंड करते हैं। और बाकी के थोड़े से कुछ और एक्रोनिम्स बचे हैं, आई थिंक आपके पाँच से दस के बीच में और बचे होंगे, वो भी मैं आपको करा दूंगा। तो बस ये एक्रोनिम्स कर लोगे ना तो आपको मार्केटिंग उठा के पूछ ले, चाहे वो आपका सीआरएम से पूछ ले, कहीं कोई दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है। सीआरएम में आपके इस तरीके क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, तो ये चीज़ आप ध्यान में रखें। इसके अलावा और क्या बोलना था, हाँ भाई ये आप लोग ना लाइक शेयर वगैरह खुद से किया करो। बार मुझे आपको पता है, अगर आप मेरी क्लासेस वगैरह देखते हो तो मेरी आदत है नहीं है बोलने की, तो टीचर को ना ये अच्छा भी नहीं लगता कि मैं बोलूँ खुद से कि ये सब करो। अगर अच्छा लग रहा है तो करते रहो, ठीक है। बाकी ये सारी चीज़ें हैं। एंड क्या है, आप अच्छे से पढ़ाई करिए, आप लोग मेहनत करके पढ़ाई करते जाना है। देखो यार, आपका काम है पढ़ते जाना, सारी की सारी चीजें ग्रास्प करते जाना, तो बहुत अच्छे से पढ़ाई करिए। आई होप आप लोग बैक एंड पे भी काम कर रहे होगे, जो मैंने बोला हुआ है मैथ्स वगैरह सॉल्व करना स्टार्ट करो। जिनको नहीं पता है तो देखो आर एस अग्रवाल उठा लो या फिर कोई भी बेसिक मैथ की बुक उठा लो, कंपल्शन नहीं है कि आर एस अग्रवाल ही उठाओ, आप मैथ की कोई भी बेसिक बुक उठा लो, रीजनिंग की कोई भी बेसिक बुक उठा लो और उसे जाके सॉल्व करना स्टार्ट करो। मैथ में आपका टॉपिक स्टार्ट कर लो परसेंटेज एंड आपका रेशियो, ठीक है, परसेंटेज और रेशियो स्टार्ट करो जिन्हें बिल्कुल नहीं पता है। और रीजनिंग में आप स्टार्ट कर लो अपना एनालॉगी स्टार्ट कर लो, ठीक है, एनालॉगी स्टार्ट कर लो, कोडिंग डिकोडिंग कर लो, ठीक है, कोडिंग डिकोडिंग कर लो, चलो एनालॉगी बाद में होती रहेगी, आपको मैं करवा भी दूंगा, ठीक है, करवा दी जाएगी आपको, डोंट वरी। पहले आप कोडिंग डिकोडिंग पूरी स्टार्ट करो, कैसे क्या होता है, वर्ड टू वर्ड वाली, वर्ड टू नंबर वाली, ठीक है, सब ये स्टार्ट करो। और ये चाहो तो इसमें रीजनिंग में सीरीज भी पढ़ना स्टार्ट कर दो, सीरीज कौन कौन से टाइप की सीरीज होती है, तो ये बाकी बुक से करो। और जैसे जैसे टाइम आता जाएगा आपको मैं सब कुछ करा दूंगा, ठीक है ना, तो इसके बारे में टेंशन नहीं लेनी है। चलिए खैर, अब इस सेशन को यहीं पर एंड करूंगा। मेहनत करते रहिए, अच्छे से पढ़ते रहिए and thank you so much, God bless you all, take care and bye bye.